हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। तो आज का हमारा बहुत बहुत वेरी वेरी इम्पोर्टेंट न्यूज़ आप लोगों को देनी है KGMU BSc optometric counselling के बारे में। फर्स्ट काउंसलिंग कैसे होगी, कहाँ पर होगी, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, प्लस कितने स्टूडेंट वहाँ पर विजिट करेंगे और किस कॉलेज में आपको एडमिशन मिलेगा बीएससी ऑप्टोमेट्रिक में, जो कि आपने एग्ज़ाम दिया था सोलह अक्टूबर को। तो उसके बारे में आप लोगों को आज हम आपको बताएंगे कि काउंसलिंग किस प्रकार होगी। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। तो my name is Kishan kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. इस चैनल पर और पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड आइकन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, आप सब मिस ना हो। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको KGMU की Official website पर आ जाना है, जो कि आपको Official website ये दिख रहे हैं W W W dot K G M U dot education dot in inbox dot P P, मतलब ये इस, इस पर आ जाना है। तो इस, इस वेबसाइट की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप लोग टच करके डायरेक्ट इस वीडियो की इस वेबसाइट पर ओपन हो जाएंगे। जैसा कि आप लोगों को बता दें कि जैसा कि आपने एग्ज़ाम दिया था, जो कि छब्बीस जो एग्ज़ाम आपने दिया था ग्यारह अक्टूबर को, प्लस जो आपका एग्ज़ाम जो रिजल्ट आया था वो था सोलह अक्टूबर को रिजल्ट इन बताया था, जो कि मैंने उसकी वीडियो ही बताया था। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं इम्पोर्टेंट में कि इम्पोर्टेंट डिटेल्स में कोर्स सीट भी बता दी मैंने आपको, एप्लीकेशन प्रोसेस बता दिया और रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट्स भी बता दिया और प्लस एग्जामिनेशन बता दिया, रिजल्ट भी बता दिया। अब बारी आ गई काउंसलिंग की। तो आप लोगों को यहाँ से आप लोगों को यहाँ पर नोटिस एक लिखा होगा, यहाँ पर काउंसलिंग लेटर, जब आप यहाँ से टच करेंगे तो आपके सामने एक नोटिस लेटर डाउनलोड होकर आ जाएगा, जो कि हम आपको अभी दिखाते हैं, क्योंकि ये डाउनलोड करके मैंने पहले ही रखा हुआ हूँ। तो हम आपको दिखाते हैं इस प्रकार का आपके सामने जो ऑनलाइन का जो, जो काउंसलिंग लेटर है वो डाउनलोड होकर आ जाएगा KGMU का थ्रू। तो सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है, नोटिस आ चुका है, जो आप लोगों को बहुत दिन से इंतज़ार था जिस चीज़ का, कि आप लोग कमेंट करके बार बार पूछ रहे थे कि sir BSc optometry KGMU में बीएससी ऑप्टोमेट्री का जो आपने एग्ज़ाम दिया था वो इस बार होगा कि नहीं होगा। तो आई होप नोटिफिकेशन आ चुका है। तो यहाँ पर लिखा है it is for the formation information the candidate selected in the entrance exam for admission of B optometric course of the school of optometric Sitapur E hospital Sitapur UP and first counselling of admission shall held and for following structure. मतलब ये है कि जो इन्फॉर्मेशन जो जिन जिन स्टूडेंट सिलेक्ट हुए हैं जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हैं तो उनका कॉलेज होगा, मतलब स्कूल कॉलेज ऑफ सीतापुर, मतलब सीतापुर एक हॉस्पिटल है तो उसी कॉलेज में आपका एडमिशन होगा। तो इसकी काउंसलिंग होगी, वो फर्स्ट काउंसलिंग होगी सात तारीख को, मतलब सात नवंबर, वो सॉरी सात दिसंबर को आपकी फर्स्ट काउंसलिंग होगी, सात दिसंबर को फर्स्ट काउंसलिंग होगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सात बारह बीस, सात बारह बीस, टाइमिंग है नौ बजे सुबह। और जो आपकी जगह होगी वो होगी lecture hall, lecturer hall, school of optometric Sitapur, school of optometric Sitapur, E hospital Sitapur UP. आप लोग ध्यान रखें, आपको KGMU में नहीं जाना है, काउंसलिंग आपकी KGMU में नहीं होगी। आप लोग ये प्लेस आप गूगल मैप पर डाल के आप देख सकते हैं इस प्लेस को, क्योंकि ये प्लेस आपको यहाँ पर ही जाना है, ना कि आप पहुँच जाओ KGMU में, क्योंकि KGMU में काउंसलिंग इसकी नहीं होगी। KGMU इसका एग्ज़ाम रिटर्न करवाती है, बट इसमें काउंसलिंग नहीं होती। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं the counselling shall be held per the rules of line issue of by KGMU Lucknow UP. तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक मतलब उसमें काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या ले जाने हैं। आपको एडमिट एडमिट कार्ड की चार फ़ोटो कॉपी ले जानी है, प्लस ओरिजिनल भी ले जाना है, प्लस रिजल्ट शीट ले जानी है, प्लस रैंक लेटर भी ले जाना है, हाई स्कूल मार्क्स की सर्टिफिकेट ले जाना है, इंटर हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट सर्टिफिकेट ले जाना है, चार चार फ़ोटो कॉपी प्लस ओरिजिनल आपको ले जाना है, प्लस आपको यहाँ पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो कि आपको कॉलेज में आपको मिलेगा, जैसे मतलब कि आपका स्वभाव कैसा था कॉलेज में, परिचय जो कि आपको वहाँ पर मिल जाएगा। पचास रुपये एक्स्ट्रा लेते हैं जब टीसी कटवाने आप जाते हो तो वहाँ पर। प्लस आपको कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है, अगर in caste certificate S C S T और ओ बी सी को कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना, अगर आप जनरल से हो तो कोई दिक्कत नहीं। आधार कार्ड आपको ले जाना है, एक्सट्रा कॉपी यहाँ पर लिखा है ना, एक्सरॉक्स कॉपी मतलब आपको ओरिजिनल ले जाना है प्लस कॉपी भी ले जानी है, कम से कम चार photo copy, passport size photo होनी चाहिए, वाइट बैकग्राउंड वाइट बैकग्राउंड होनी चाहिए, प्लस आपको कम से कम बीस फ़ोटो नॉर्मल आपको फोटो होनी चाहिए, फ़ोटो पे नाम होना चाहिए, डेट ऑफ फोटो होनी चाहिए जो कि आपने फ़ोटो फॉर्म में लगाया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर नौवें नंबर पर यहाँ पर ले डिमांड ड्राफ्ट रुपए, यहाँ पर आपको डिमांड जो मतलब डीडी बनवाना है ना, डीडी बैंक से, तो वो आपको बनवाना है सतासी हज़ार रुपये का डीडी बनवाना है, सतासी हज़ार रुपये। आप लोग समझ सकते हैं सतासी हज़ार रुपये। यहाँ पर लिखा है रुपये eighteen seven thousand, eighty seven thousand only for only in favours of school of optometric Sitapur, Sita इस ई हॉस्पिटल सीतापुर, इसके नाम पर आपको बनवाना है ना। यहाँ से inverted comma school of optometric E hospital Sitapur, इसके नाम पर आपको बनवाना है, पेबल इन सीतापुर। तो इसके नाम से आपको डीडी बनवाना है, वो बनवाना है एट्टी एट्टी सेवन थाउजेंड, आप समझ सकते हैं सतासी हज़ार रुपये का आपको डीडी बनवाना है, तभी आप काउंसलिंग में बैठ पाओगे अगर काउंसलिंग में आपके पास डीडी हो तो। जो आपका KGMU इसके थ्रू जो एडमिशन होगा KGMU के थ्रू, वो होगा स्कूल ऑफ optometric Sitapur E hospital Sitapur में आपका एडमिशन होगा। ये गवर्नमेंट कॉलेज है, इसकी फ़ीस आप लोगों को पता ही है कि कितनी है। तो फ़ीस आप सब तक इसकी ये मान लीजिए फ़ीस ही है, सब कुछ ये फ़ीस ही है। तो यहाँ पर आप लोगों को हमारा ये वीडियो कैसा लगा, नोटिफिकेशन अगर अच्छा लगा हो, नोटिफिकेशन से आप सक्सेस हो, अगर थोड़ा भी वीडियो हमारा अच्छा लगा हो, नोटिफिकेशन आप, आप तक सबसे पहले पहुँचा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे प्लीज़, और वीडियो को कमेंट करें। कोई भी डाउट क्लियर करना हो या कोई समस्या आती हो आपको तो हमें बिल्कुल कॉल करें। प्लस आप हमारे जो कि इंस्टाग्राम ग्रुप सॉरी हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। इसमें हम बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल के क्लासेस की वीडियो प्लस उसमें आपको ट्रिक्स बहुत सारे डालते रहते हैं जो कि आपको अदर एग्जाम में बहुत काम आने वाली हैं। तो I hope video आपको आज का पसंद आएगा। अगर वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ।